हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 28 जुलाई 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़, Editorial और इम्पोर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशंस होंगी उसके बारे में बातचीत करेंगे। स्टार्ट करेंगे सबसे पहले एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ के साथ। भारत में हर साल लगभग जो है नीति आयोग की एक इम्पोर्टेंट मीटिंग होती है। नीति आयोग क्या है बेसिकली, जिसके अंदर देश के सभी राज्य, सेंट्रल गवर्नमेंट, भारत के प्राइम मिनिस्टर और वेरियस मिनिस्टर्स इसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। या आप कह सकते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को प्रमोट करने के लिए एक प्लेटफॉर्म है। इससे पहले प्लानिंग कमीशन होता था जो इसी तरीके के डिसीजन लेता था, हालांकि काफ़ी क्रिटिसिज्म भी होता है। जैसे नीति आयोग की मीटिंग में एक जो इंटरेस्टिंग चीज़ देखी कि ओपोजिशन रूल्ड स्टेट के मोस्टली जो सीएम है वो इसमें उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया। एकमात्र सीएम ने पार्टिसिपेट किया, वेस्ट बंगाल की सीएम ने, उन्होंने भी थोड़ी देर बाद वहाँ से एक तरीके से वॉकआउट कर लिया। उन्होंने एलिगेशन लगाया कि उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया गया। भारत में एक ये विडंबना हम कह सकते हैं कि जब आप पॉलिटिकल डिफरेंसेस के बारे में बात करते हैं तो वो पॉलिटिकल डिफरेंसेस आपको सेंटर स्टेज पर भी दिखता है। पॉलिटिकल डिफरेंसेस अपनी जगह होने चाहिए थे, यहाँ पर इम्पोर्टेंट मीटिंग थी, इसको प्रॉपर अटेंड करना चाहिए था, अपने इश्यूज रेज करने चाहिए थे ताकि जो कंसर्न्स है उनके बारे में बातचीत हो। भारत में इस मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि दो हज़ार सैंतालीस तक हमें विकसित भारत बनाना है और ये हर एक भारतीय का मिशन है, है ना। जब विकसित भारत के बारे में बात की गई तो उन्होंने एक इम्पोर्टेंट वर्ड भी बोला कि भाई ये सारी चीज़ें हम हासिल कर सकते हैं तभी जब हम सारे स्टेट इसमें कंबाइंड एफर्ट्स करेंगे तब, राइट। इसके अलावा सीएम ने बायकॉट किया, उन्होंने कुछ बातें बोली कि भाई उन्होंने एलिगेशन लगाया कि हमारी बहुत सारी फंडिंग सर सेंट्रल गवर्नमेंट ने रोक रखी है। इसके जस्ट बाद गवर्नमेंट ने पीआईबी फैक्ट चेक यूनिट के थ्रू क्लेम किया कि जो उनके क्लेम है ना, उन्होंने जिस तरीके से क्लेम किया कि सेंट्रल गवर्नमेंट हमें पैसा नहीं दे रही है, तो भाई ये क्लेम मिसलीडिंग क्लेम्स है, उस तरीके से उसको पीआईबी ने एक तरीके से रिस्पॉन्ड किया। इसके बाद दो तीन इम्पोर्टेंट न्यूज़ और है। एक तो जो नया वर्टिकल सेंट्रल स्पेन जो पंबन ब्रिज बना था रामेश्वरम में तमिलनाडु में उन्नीस सौ चौदह के अंदर, उसको रिप्लेस किया जा रहा है, नया बेसिकली ब्रिज बनाया जा रहा है, उसके बारे में बातचीत हो रही है। लेकिन इसके ठीक लेफ्ट हैंड साइड में एक न्यूज़ है जो कि इंटरेस्टिंग है जियोपॉलिटिक्स के हिसाब से। भारत के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो यूक्रेन जा सकते हैं और ऐसा पहली बार होगा जब युद्ध के बाद भारत के प्राइम मिनिस्टर यूक्रेन जाएंगे। इससे ठीक पहले हमने ये पढ़ा था कि भारत के पीएम सॉरी भारत के पीएम यूक्रेन रशिया में गए थे और वहाँ पर वॉर के बाद बहुत ही कम विजिट हुई है। तो ये विजिट बहुत इम्पोर्टेंट होगी यूक्रेन के कॉन्टेक्स्ट में और I think 23 अगस्त को ये विजिट हो सकती है। हालांकि ये कंफर्म नहीं है कि 23 अगस्त को जाएंगे या उसके आसपास आगे पीछे डेट्स चेंज हो सकती है। इसके अलावा जब रशिया के अंदर भारत के प्राइम मिनिस्टर गए थे तो इन्होंने जो यूक्रेनियन प्रेसिडेंट है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, इन्होंने काफ़ी क्रिटिसिज्म किया था कि भारत को फ्रीडम ऑफ चॉइस और स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी इन सब पर काफ़ी ध्यान देना चाहिए। तो ये क्वाइट पॉसिबल है कि 23 अगस्त को भारत के प्राइम मिनिस्टर जाएंगे यूक्रेन में, और हालांकि ये अभी कंफर्म नहीं किया गया दोनों साइड्स के थ्रू। और ये बताया गया कि आ, ये जो मीटिंग है ये डेफिनेट होने वाली, टाइमिंग इसमें इश्यू कर सकता है। ये जो विजिट होगी इससे ठीक पहले 8 और 9 जुलाई को भारत के प्राइम मिनिस्टर रशिया गए थे, तब टाइमिंग उस टाइम गजब की थी क्योंकि एक तो रशियन मिसाइल ने अटैक किया यूक्रेनियन यूक्रेनियन टारगेट्स पर, इसके अलावा नाटो की समिट हुई वाशिंगटन में जिसको जेलेंस्की ने भी अटेंड किया था। तो भाई दो को इंसिडेंट्स के बीच में भारत के प्राइम मिनिस्टर्स की रशिया में विजिट, ये कई सारे मायने इंडिकेट करती है। और अब जब यूक्रेन के अंदर विजिट होगी तो उसके अपने विशेष मायने होंगे। तो दोनों अलग अलग मीटिंग्स है, दोनों के अपने अपनी सिग्निफिकेंस है। यूक्रेन के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो इसका थोड़ा सा ज्योग्राफिकल पोजीशन को भी ऑब्जर्व करते हैं। यूक्रेन की बाउंड्री कई सारी कंट्रीज से लगती है जिसमें Russia, Belarus, Poland, Slovakia, Hungary, Romania और मोल्डोवा, राइट, ये कंट्री है जिनके साथ यूक्रेन की बाउंड्री जो है वो लगती है। इसके ठीक नीचे जो ज्योग्राफिकल लोकेशन आप देख रहे हैं ये है ब्लैक सी। आपको आइडेंटिफाई करना है कि भाई इस ब्लैक सी के आसपास किन किन कंट्रीज़ की बाउंड्री है, या ब्लैक सी जो यहाँ पर आप देखेंगे ये किन कंट्रीज से बाउंड्री को शेयर करता। तो ये आपके लिए एक सवाल है जो आपको नीचे कमेंट करना है। इसके अलावा आ, कल एक बहुत ही सैड न्यूज़ हुई जब हम UPSC के बारे में बात करते हैं तो दिल्ली में एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है, I think Rao कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है राजेंद्र नगर के अंदर या ओल्ड राजेंद्र नगर या करोल बाग के अंदर आप कह सकते हैं। वहाँ बेसमेंट में पानी चला गया जिसकी वजह से दो स्टूडेंट्स की डेथ हुई। तीन इसमें बता रहे हैं कि दो लड़कियां थी और एक लड़का इसके अंदर। ये एक तरीके से शॉकिंग, सरप्राइजिंग, और अगर आप UPSC कम्युनिटीज़ के बारे में बात करते हैं तो हमारे लिए तो डेफिनेटली ये डिस्टर्बिंग न्यूज़ है। इसके अलावा अगर हम बात करें आ, कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ की जो एग्ज़ाम से सीधा रिलेट करती है, जिसकी एक अपनी सिग्निफिकेंस है, जिसके बारे में हमें आ, पढ़ना ही है, डेफिनेट सी बात है। तो उसमें एक तो म्यांमार के पीएम के साथ भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र उन्होंने बातचीत करी और बॉर्डर रीजन में किस तरीके से स्टेबिलिटी इंश्योर की जाए उसके बारे में। फरवरी 2021 के बाद से लग, लगातार हम देख रहे हैं कि म्यांमार के अंदर जो इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको टोपल किया गया, हटाया गया और उसके जगह पर एक तरीके से मिलिट्री रूल्ड स्टेट एक तरीके से वहाँ पर है। और इस रीजन में स्टेबिलिटी में म्यांमार, क्योंकि म्यांमार के साथ है ना हमारे चार स्टेट की बाउंड्री लगती है और म्यांमार क्योंकि हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट काफ़ी सेंसिटिव है, आ, कई बार इस तरह के होते हैं कोई क्राइम कर देता है म्यांमार में भाग जाता है ना, तो इसको आपको याद होगा कि जो म्यांमार के साथ हमारा ओपन बॉर्डर था उसको भी हम एक तरीके से वहाँ पर प्रॉपर फेंसिंग की जा रही है। म्यांमार के प्राइम मिनिस्टर जो है सीनियर जनरल मियान उंग हलेन, इनके साथ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र इन्होंने बातचीत करी। फोर्थ एनुअल मीटिंग थी बिमस्टेक की, जिसकी फुल फॉर्म है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. Aung Hlaing ने जो चेयरमैन है स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन काउंसिल की, उन्होंने रिसीव किया अजीत डोभाल साहब को और ये बताया कि दोनों नेशन किस तरीके से काम कर सकते हैं। हालांकि इन्होंने ये भी डिस्कस किया कि आने वाले टाइम में free and fair democratic general election यहाँ पर होंगे, पीस और स्टेबिलिटी को फोर्ज किया जाएगा और एक तरीके से जो भी गवर्नमेंट ऑन न्यू newspaper होगी उसके थ्रू ये डिटेल इन्होंने मेंशन करी। चार स्टेट की जब हम बात करते हैं ना, किन स्टेट से बाउंड्री भारत के मैं आ, के स्टेट्स की म्यांमार के साथ लगती है, तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट आते हैं चारों के चारों, जिसमें अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ये चार स्टेट हैं जिसकी बाउंड्री जो है वो म्यांमार से लगती है। अगर आप कंट्री की बात करेंगे तो यहाँ पर डेफिनेट सी बात है बांग्लादेश, भारत, इसके अलावा थाईलैंड, लाओस और चाइना, इन कंट्री से बाउंड्री शेयर करता है। आप लोगों के लिए एक सवाल है जो क्वेश्चन नंबर टू है। अभी हमने एक वर्ड यूज़ किया है यहाँ पर बिमस्टेक, यानी Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. ये जो बिमस्टेक है ना, इसमें सात कंट्री मेंबर है। आपको उन कंट्रीज़ के नेम आइडेंटिफाई करने की ये सात कौन कौन सी कंट्री जो है बिमस्टेक का पार्ट है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं कुछ और न्यूज़ के बारे में। ये अगेन थोड़ा सा इंटरनेशनल रिलेशन के हिसाब से इम्पोर्टेंट है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बायलैटरल रिलेशन के हिसाब से। और जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया के एनवॉय है उन्होंने डिस्कस किया वेरियस इश्यूज़ को। ये बेसिकली गए थे चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू से मिलने और उनके साथ कई सारी चीज़ों को डिस्कस किया। तो यहाँ पर बताया गया कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो ट्रेड है ये ग्रेट ट्रेजेक्टरी शो करता है और जब से हमारा एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ जिसको economic cooperation and trade agreement का नाम दिया गया है, ये दोनों कंट्रीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने डिस्कस किया कि आने वाले टाइम में ऑस्ट्रेलिया इस चीज़ को एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहा है कि अमरावती जो आंध्र प्रदेश की कैपिटल सिटी होगी किस तरीके से उसको और बेटर तरीके से बिल्टअप किया जा सकता है। लास्ट फाइव ईयर में इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वर्ल्ड के अंदर वो थर्टी सेवन परसेंट ग्रो हुआ है, ऑस्ट्रेलिया के साथ भी सिक्सटी सिक्स परसेंट ग्रो हुआ है। और ये बताया गया कि अलग अलग सेक्टर्स में, चाहे वो अगर हम बात करें आयरन स्टील हो, एग्रीकल्चर हो, अप्रैल सेक्टर। अप्रैल का मतलब होता है कि जो आई थिंक कपड़े वाला जो सेक्टर होता है, जिसको टेक्सटाइल इंडस्ट्री भी आप बोल सकते हैं। थोड़ा सा अप्रैल को डिफाइन क्या करता है वर्ड वो एग्जैक्ट मुझे नहीं पता, लेकिन ये रिलेटेड कपड़े से ही है, क्लॉथ से है, इसमें एक स्पेसिफिक क्लॉथ्स के बारे में हो सकता है मेंशन हो, राइट। भारत के लिए अपॉर्चुनिटी क्या है, यहाँ पर बताया गया कि भाई आ, सबसे पहले तो कंग्रेचुलेशन किया गया कि आप सरकार में आए, हिस्सा हिस्सेदारी बनी। तो उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया का जो इंटरेस्ट है ना वो education, agriculture, water management, green energy supply, इन सब के अंदर है। इन्होंने एग्जाम्पल दिया कि आज जब आप ऑस्ट्रेलियन कैपिटल कैनबरा के बारे में बात करते हैं तो एक सीप फार्म था, बाद में एक ब्यूटीफुल कैपिटल बना पूरी दुनिया के। और मैं बहुत सारी चीज़ें केयरफुली सुन रहा था जब आंध्र प्रदेश के सीएम बातचीत कर रहे थे। ऑस्ट्रेलिया फोकस कर रहा है export of clean coal, critical minerals, green hydrogen, green battery manufacture, green steel, iron ore और सोलर पैनल। अगर आप ये देखेंगे ये सारे वर्ड्स क्लीन एंड एक तरीके से ग्रीन एनर्जी पर फोकस करते हैं। उन्होंने कहा कि भारत सरकार का एक हिस्टोरिकल प्लान है कि 10 मिलियन घरों में एक तरीके से हमें छत पर सोलर पैनल लगाने हैं, तो ये ऑस्ट्रेलिया के लिए एक ह्यूज अपॉर्चुनिटी है। उन्होंने इंडियन डायस्पोरा के बारे में बात किया कि भारत का डायस्पोरा आईटी, बिजनेस और अलग अलग सेगमेंट्स में आ, काम करता है। एक लाख वीज़ा हमने इश्यूज़ किए। रशिया और यूक्रेन वॉर को लेकर उन्होंने रशिया का क्रिटिसिज्म किया। जब सवाल पूछा गया कि भाई इंडिया रशिया से ऑयल खरीदता, तो उन्होंने कहा कि बायलैटरल रिलेशन है और भारत की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट को लेकर ऑस्ट्रेलिया ने समर्थन किया है। तो ये आ, कुछ इश्यूज़ है जो दोनों कंट्रीज़ के बीच में डिस्कस किए गए, ऑस्ट्रेलिया एंड इंडिया, राइट। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में छोटी सी न्यूज़ आपको नज़र आएगी। आपको पता होगा रिसेंट टाइम में जब से म्यांमार मालदीव, सॉरी म्यांमार नहीं, मालदीव के जो प्रेसिडेंट बने मोहम्मद मुइज़्ज़ू, ये एंटी इंडिया या इंडिया आउट इस तरह के कैंपेन्स में काफ़ी इन्वॉल्व थे। इन्होंने कहा था कि भारत की जो मिलिट्री की वहाँ प्रेजेंस है या ट्रूप्स की प्रेजेंस को विड्रॉ करिए, लेकिन इन इन्होंने इंडियन एयरक्राफ्ट जो मेडिकल एवोकेशंस के लिए यूज़ किए, पहले मना कर दिया था हमें ज़रूरत नहीं। एक बार तो कंट्रोवर्सी हो गई थी कि किसी बच्चे की डेथ हो गई थी। तो जब ये चीज़ें होती है तो ये सरप्राइजिंग भी है और शॉकिंग भी लगती है, लेकिन उन सब के बावजूद भी फिर से इन्होंने कहा कि हम इसका यूज़ करना चाहते हैं। साइंस के पेज में एक इंटरेस्टिंग इवेंट के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है। केरला ने एक सेंट्रलाइज्ड टेस्टिंग और सीक्वेंसिंग को ब्रेक किया है। ये क्या है बेसिकली ब्रेक किया है? तो जुलाई 20 को Thiruvananthapuram based institute of advanced virology tested ने टेस्ट किया निपा वायरस सैंपल्स को चार घंटे के अंदर और एनआईवी जो है वो शाम तक आया। अब इन दोनों में डिफरेंस समझिए क्या है एग्जैक्टली डिफरेंस, और इसके आने वाले टाइम में ये केवल सेंटर और स्टेट का इश्यूज़ नहीं है, ये आने वाले टाइम में गेम चेंजर होगा। बहुत सारे स्टेट रिपोर्ट कर रहे हैं कि कई सारे पैथोजन एमर्ज कर रहे हैं। डिसेंट्रलाइज टेस्टिंग और जीनोम सीक्वेंसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। दोनों के मतलब समझिए। डिसेंट्रलाइज टेस्टिंग का मतलब है कि भाई सारे टेस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं करेगी ना, और जीनोम सीक्वेंसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। जीनोम सीक्वेंसिंग का बहुत सिंपल वर्ड्स में अगर आप मतलब समझेंगे, इसका मतलब ये होता है कि आप पर्टिकुलर वायरस की, पर्टिकुलर डिजीज़ की, पर्टिकुलर पैथोजन्स की स्टडी करते हैं और जब आप पाते हैं कि किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, उसी के बेसिस पर जो है वो मेडिसिन तैयार होती है। आप देखेंगे कोविड नाइन्टीन में अलग अलग वेरिएंट्स आए तो उन वेरिएंट्स की स्टडी की जाती है ताकि आने वाले टाइम में सेफ्टी और प्रिकॉशंस को लेकर मेजर्स लिए जा सके। सभी चार निपा वायरस जो आउटब्रेक केरला में हुए 2018, 19, 21 और 23 के अंदर, तो ये सैंपल एनआईवी पुणे के द्वारा इन्होंने एक तरीके से टेस्ट किए गए। लेटेस्ट आउटब्रेक सैंपल जो है वो एनआईवी पुणे को भी भेजे गए थे और इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस्ड वायरोलॉजी जो तिरुवनंतपुरम के अंदर है वहाँ पर भी भेजे गए। डिफरेंस क्या आया? पहला सैंपल जो एक तरीके से पुणे में गया वो शाम तक आया और जो वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट के अंदर गया तिरुवनंतपुरम में, ये मात्र चार घंटे में उन्होंने टेस्ट किया और इसी के बेसिस पर केरला गवर्नमेंट जो है वो आने वाले टाइम में इस स्प्रेड को प्रिवेंट करने के लिए एफर्ट्स उन्होंने लिए। Institute of advanced virology equip करता है 83 वायरसेस के टेस्टेज से, जिनमें Nipah, Zika, Chandipura virus and influenza अलग अलग वायरस को ये डिटेक्ट करने की कैपेसिटी रखता है। आईएवी ने institute of advance virology undertake करता है पार्शियल सीक्वेंसिंग को निपा वायरस जीनोम में, और उन्होंने कहा कि ये जो वायरस है ये कहीं ना कहीं जो प्रीवियस स्ट्रेन्स रहे हैं उसी से रिलेट करता है। पार्शियल जीनोम सीक्वेंस की अगर हम बात करते हैं तो पब्लिक डेटाबेस के अंदर है और जैसे ही ये कंप्लीट होता है उसके बारे में डिस्कस किया जाता है। जीनोम सीक्वेंसिंग रिपीट कर रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी डिजीज़ की, किसी भी पैथोजेंस की, किसी भी वायरस की साइंटिफिक स्टडी करने के लिए। और जब आप प्रॉपर साइंटिफिक स्टडीज़ होगी तो ये आपको आने वाले टाइम में मेडिसिन या वैक्सीन तैयार करने में हेल्प करता है। एफ ए क्यू जो है ये पूरे वीक जो टॉपिक न्यूज़ में रहते हैं उन्हीं के बारे में, ये बजट पर बेसिकली फोकस कर रहा है। एक टॉपिक हमने इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा है, जॉब क्रिएशन के बारे में बजट में पढ़ा है।
अब बात करते हैं एक सब्जेक्ट जो हमने थोड़ा अवॉइड किया होगा या उस दिन न्यूज़ में नहीं आया होगा, वो है नेचुरल फार्मिंग को लेकर। क्या भारत को नेचुरल फार्मिंग पर फोकस करना चाहिए, इसको लेकर ये आर्टिकल है। क्या रिलेशन है इस पूरे सिनेरियो का और इसकी क्या सिग्निफिकेंट उसके बारे में बातचीत करते हैं। 2024 का बजट जब प्रेजेंट किया गया तो union finance minister Nirmala Sitharaman madam ने ये कहा कि अगले दो सालों में हम लोग एक करोड़ फार्मर्स को देश के अंदर नेचुरल फार्मिंग के लिए सपोर्ट करेंगे, थ्रू सर्टिफिकेशन करना हो, ब्रांडिंग करना हो। जब आप इस इम्पोर्टेंट स्कीम के इम्प्लीमेंटेशन करने के बारे में बात होगी तो उसमें साइंटिफिक इंस्टीट्यूट होंगे, ग्राम पंचायत होंगे और ten thousand need based bio input resource इसमें यूज़ किए जाएंगे। ये मिशन क्या है? नेचुरल फार्मिंग के लिए नेशनल मिशन है और गवर्नमेंट इंटेंड कर रही है कि हमें आ, हमारे किसान साथियों को केमिकल फ्री फार्मिंग और आ, को प्रमोट करने के लिए ताकि वो अडॉप्ट करें और नेचुरल फार्मिंग को अपनी इच्छा से वो एक्सेप्ट करें, इसके बारे में प्रमोट करेंगे या मोटिवेट करेंगे। इसके लिए बिहेवियरल चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है। भाई एक किसान जो है बहुत सेंसिटिव एक तरीके सब्जेक्ट है खुद ही, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी, नई क्रॉप और नए फर्टिलाइज़र से लेकर नए सीड्स को एक तरीके से यूज़ करने में फार्मर हेजिटेट करता है। मान लेते भाई आज के टाइम पे ना नब्बे परसेंट किसान तो वो है जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर है, जिनके पास लैंड होल्डिंग बहुत कम है, तो वो क्या इसको एक्सेप्ट करेंगे? ये सबसे बड़ा सवाल है। केमिकल बेस्ड इनपुट से जो अब अलग यूज़ हो रहा है उसके कंपेयर में जब एक तरीके से अलग अलग लोकली प्रोड्यूस इनपुट्स का यूज़ किया जाएगा। नेचुरल फार्मिंग स्कीम जो है ये भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति के थ्रू होगी और इसके लिए 2019, 20, 24, 25 में लगभग साढ़े चार हज़ार करोड़ रुपए का बजट इसके लिए है। नेचुरल फार्मिंग क्या है? नेचुरल फार्मिंग का मतलब है कोई केमिकल फर्टिलाइज़र इसके अंदर यूज़ नहीं होता, पेस्टिसाइड यूज़ नहीं होता और ये ट्रेडिशनल इंडिजीनियस प्रैक्टिसेस को यूज़ करते हैं, लार्जली जो बेस्ड है ऑन फार्म बायोमास रिसाइकलिंग पर, जो बायोमास मल्चिंग को यूज़ करते हैं, on farm cow dung urine formulation को यूज़ करते हैं और मैनेज करते हैं पेस्ट को थ्रू डाइवर्सिटीज़ को। ऑन फार्म बोटेनिकल कॉनको कनेक्शन जो है या एक्सक्लूसिवली यूज़ करता है सिंथेटिक केमिकल इनपुट्स को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। और अगर आप देखेंगे जो न्यूट्रिएंट साइकिल है, नेचुरल न्यूट्रिएंट साइकिल, वो ऑर्गेनिक मैटर के थ्रू ही सॉइल की कैपेसिटी को बढ़ावा देते हैं। एग्रो इकोलॉजी में डाइवर्सिफाई करता फार्मिंग सिस्टम को, जिसके अंदर क्रॉप में इंटीग्रेट करना हो, ट्रीज एंड लाइव स्टॉक्स को आ, के मामले में, और optimum use of functional biodiversity को अलाउ करता है। इसके अलावा नेचुरल फार्मिंग बिलीव करती है कि ये एक पोटेंशियल होल्ड करता है जिसे फार्मर्स के एक तरीके से कैपेसिटी को एनहेंस किया जा सके। इनकम जो बहुत सारी चीज़ें डिलीवर करती है, फॉर एग्जांपल ये सॉइल फर्टिलिटी की रिस्टोरेशन में हेल्प करता है, एनवायरमेंटल हेल्थ और को एक तरीके से प्रमोट करना हो, मिटिगेट करता है और रिड्यूस करता है ग्रीन हाउस गैसेज एमिशन को। यानी एग्रीकल्चर में नेचुरल फार्मिंग के बेनिफिट्स को एक तरीके से डिस्कस किया गया। चैलेंजेस और कंसर्न्स क्या है? एग्रीकल्चर एंड फूड एक्सपर्ट ये मानते हैं कि रिजर्वेशन जो लार्जर स्केल ट्रांजिशन में देखने को मिलता है chemical farming to natural farming ये में भारत में, तो इसमें ह्यूज पॉपुलेशन है जो फूड ग्रोविंग नीड्स के, के लिए रिक्वायरमेंट है, तो ये ईजी टास्क नहीं होगा। रिसेंटली एक एकेडमिक पेपर जिसको जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग बताया गया, implication for sustainability, profitability and food security, ये पब्लिश किया गया National Bank for Agriculture and Rural Development और Indian Council for Research on International Economic Relation के द्वारा। उन्होंने कहा कि एक सीयर डिस्पेरिटी इसमें देखने को मिलती है, दो डिफरेंट एक्सपेरिमेंट देखने को मिलते हैं। For example zero budget natural farming, जिसको अभी भारतीय प्रा, प्राकृतिक कृषि पद्धति के बारे में बात की गई, तो एक स्टडी कंडक्ट करेगी Centre for Economic and Social Studies के द्वारा, Institute for Development Study in Andhra Pradesh के द्वारा और Indian Council of Agriculture Research के द्वारा। इसके अलावा Indian Institute of Farming System Research के जब हम बारे में बात करते हैं तो उसमें एक स्टडी होती है, उसमें बताया गया कि जब आप ओवरऑल नेचुरल फार्मिंग को डिक्लेयर करते हैं तो प्रॉपर लॉन्ग टर्म एक्सपेरिमेंट होने चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो फार्मर्स से यानी देश की आधी आबादी से आप सीधा सीधा कनेक्टेड है और ऐसी कोई भी चीज़ जो उनको नेगेटिवली इम्पैक्ट कर सकती है वो चीज़ें एक्सेप्ट नहीं की जानी चाहिए। आंध्र प्रदेश एक फोर रनर की तरह इसमें आगे आया है, जिसमें एक तरीके से इंडिकेट करता है जो एंकरेजिंग रिजल्ट शो कर रहा है। हालांकि अभी भी सस्टेनेबिलिटी, यील्ड प्रोडक्टिविटी यानी फसल कितनी होगी उसके पोटेंशियल को लेकर डिबेट है। इसके अलावा जो स्टडी हुई है उसके अंदर ये पाया गया कि वैरायटी ऑफ क्रॉप्स में जिसमें इम्प्रूव्ड यील्ड्स ऑफ क्रॉप्स हो, फार्मर की इनकम हो, या फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी जो फार्मर्स की है जो जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग को प्रैक्टिस करते हैं, इन सब को लेकर एक कंसर्न डेफिनेट सी बात है। इसके अलावा आईसीआर और आईआईएफएसआर के जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है वो कर शो कर रहे हैं 59% डिक्लाइन होता है वीट यील्ड के अंदर, 32% डिक्लाइन होता है बासमती राइस के अंदर। और आप इंटीग्रेटेड क्रॉप मैनेजमेंट और एडवर्सली इम्पैक्ट कर सकता है फूड सप्लाई को। देखो मेन कंसर्न क्या है कि नेचुरल फार्मिंग को अडॉप्ट करने में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है कि इसकी वजह से अगर फूड प्रोडक्शन में एक तरीके से डिक्लाइन होता है तो ये फार्मर्स के लिए, देश की सप्लाई चेन के लिए बिल्कुल सही नहीं है। श्रीलंका से क्या लेसन हम सीख सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लार्ज स्केल ट्रांजिशन अगर हम केमिकल से नेचुरल कल्टीवेशन में करते हैं तो इसके लिए एक तो एक्सटेंसिव स्टडी और असेसमेंट की रिक्वायरमेंट है। कल कपल ऑफ ईयर एगो जो है हमारी नेबरिंग कंट्री श्रीलंका के अंदर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल टर्मोइल हमें देखने को मिला, उसमें डिसाइड किया कि हमें ऑर्गेनिक, कम्प्लीटली ऑर्गेनिक की तरफ जाना है और उन्होंने केमिकल फर्टिलाइज़र को बैन कर दिया। गवर्नमेंट की पॉलिसी जो कई सारे कॉन्सिक्वेंसेस लेकर आई। देखो जब भी आप सडनली कोई डिसीजन लेते हैं ना, तो ये वहाँ पर देखने को मिला कि फार्मर स्ट्रगल कर रहे हैं कि उनको नेचुरल फर्टिलाइज़र मिल जाए, उनको आ, एक तरीके से फेस कर रहे हैं कि उनकी जो की क्रॉप्स है जैसे राइस है, स्टेपल है, भाई उसमें प्रोडक्शन कम हो गया, तो फूड सिक्योरिटी कंट्री की एक रिस्क पर आ गई। एक तरीके से साफ प्राइस इंक्रीज देखने को मिला और उसके बाद हमने देखने को मिला कि ह्यूज प्रोटेस्ट और अनरेस्ट श्रीलंका के अंदर देखने को मिला। वे फॉरवर्डेड क्या है, आगे क्या किया जाना चाहिए। Noted economist and former profession जो प्रोफेसर जो है पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के हैं एम एस सिद्धू, उन्होंने असर्ट किया कि नेचुरल फार्मिंग जो है ये बेनिफिशियल है लोकलाइज लेवल पर, लेकिन जहाँ पर पॉपुलस कंट्री है जैसे भारत, यहाँ पर नेचुरल फार्मिंग लार्ज स्केल पर अडेप्ट करना एक सक्सेसफुल मॉडल नहीं है। फूड सिक्योरिटी एक तरीके से कह सकते हैं कि हमारे लिए पहली प्रायोरिटी, भाई देखो हमारे देश में ना फूड सिक्योरिटी एक मेजर कंसर्न है। जब हम नेचुरल फार्मिंग को अडॉप्ट करेंगे अनाज के लिए, स्टेपल्स के लिए, तो भाई one third of our population को हम फीड करने कैपेसिटी में होंगे। वीट एंड राइस जो मेजर स्टेपल फूड है, राइट, तो ये क्रॉप्स जो है नेचुरल फार्मिंग के थ्रू जाएगी तो बहुत ही कम प्रोडक्शन होगा और ये एडवाइज नहीं की जाती जब तक प्रॉपर स्टडीज़ नहीं हो जाती कि यील्ड्स पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है, प्रॉपर सप्लीमेंट्री फूड स्टफ्स पर स्टडी नहीं हो जाती, तब तक नेचुरल फार्मिंग को स्पेशली क्रॉप यील्ड्स के अंदर जो एक तरीके से इश्यूज़ है उसको नेशन वाइड इम्प्लीमेंटेशन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये नेशनल फूड सिक्योरिटी को एक तरीके से रिस्क पर ले जाएगा, जिसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस देखने को आपको मिल सकते हैं। आ, इसके अलावा वर्ल्ड अफेयर में कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है। इटली की पीएम चाइना में गई है, यूक्रेन वॉर के बाद पहली विजिट है और अलग-अलग इश्यूज को डिस्कस किया जाएगा। यहाँ पर साउथ चाइना सी में चाइना और फिलीपींस के बीच में कंसर्न है और इसके बारे में हमने डिस्कस भी किया कि साउथ चाइना सी में चाइना क्लेम कर रहा है पूरी टेरिटरी को, फिलीपींस ये बोलता है कि भाई ये तो ओपन सी है, है ना। तो दोनों के बीच में अलग-अलग इश्यूज़ को लेकर कन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है और रिसेंटली फिलीपींस ने दो इंसिडेंट, दो चीज़ें करी है। एक तो भारत से ब्रह्मोस के बारे में काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन है, या सेकंड जो इश्यू है वो है यूएस की जो DEFENCE प्रेजेंस यहाँ पर हो सकती है। दोनों का ही चाइना विरोध करता है। तो let's see आने वाले टाइम में क्या होगा, क्योंकि South China Sea major source है ब्लू इकोनॉमी का, मिनरल्स है, फिशिंग सेक्टर के लिए भी इम्पोर्टेंट है, और मोस्ट इम्पोर्टेंट ये इम्पोर्टेंट ट्रेड रूट पर ये इंडिकेट करता है, और इन सबसे भी इम्पोर्टेंट ये जियोपॉलिटिकल का एक इम्पोर्टेंट प्लेस है, इसलिए चाइना इस पर कब्जा करना चाहता है, क्लेम करता है इस पूरे सिनेरियो को लेकर, राइट। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।